नमस्कार, MPCG के बाद भाजपा ने एक बार फिर से सब को चोकाया है रदस्थान में नए CM का नाम का एलान हो गया है भजनलाल शर्मा अब रदस्थान के अगले मुख्य मंत्री होंगे वसुंधर राजे सिंधिया को मौका नहीं मिला अलाकि उन्होंने कोशिश बहुत ही ऐसे में कई सवाल है क्या वसुंधर राजे सिंधिया की अगली भूमी का क्या होगी वसुंधर राजे आला कमान को मना क्यों नहीं पाई वसुंधरा राजे सिंधिया अगर न राज होती हैं चांसेश कितने हैं अगर होती हैं तो क्या भाजपा को इसका नुक्सान उठाना पड़ेगा इन तमाम मुद्दों पे चर्चा करने के लिए हमेरे साथ वरिस्त पत्रकार मनोज मुकुल जी है सर स्वागत है आपका पहला सवाल जो सर मेरा है आपसे यही है कि अब तो क्लियर है वजनलाल जो है वो अगले मुक्ष मंत्री है वसुंधरा राजे सिंधिया को मौका नहीं मिला तो अब वसुंधरा की भूमिका क्या होगी पार्टी में किसले बसुंधरा राजे के नाम पर हम लोग पहले भी चर्चा कर चुके हैं और हम लोग पहले से देखते आया हैं बात करते हुए हैं कि बसुंधरा CM की race में दिख नहीं रही है अपनी ओर से उन्होंने पूरी कोशिस की थी अपनी तरब से उन्होंने कोई मौका छोरा नहीं था CM बनने के लिए लेकिन पार्टी आला कमान से जो उनके मत्वेद थे उनकी राह में रोडे बनकर खड़े हुए और आखिरकार आज उनको मुख मंत्री नहीं बनाया गया देकि बसुंद्रा राजे इस बग पार्टी की राष्टी ये उपाध्यक्ष है और कल एक खबर भी सामने आई थी कि बसुंद्रा राजे को पार्टी ने मुख मंत्री नहीं बनने की सूरत में इस पीकर बनने का ओफर दिया है दिया था चुकि रमन सिंग उधर तीन टर्म के सीम थे तो उनको इस पीकर बना दिया वहाँ पर अब बाड़ी बसुंद्रा राजे की थी तो बसुंद्रा राजे को ओफर दिया गया कि आप जो है इस पीकर बनिये लेकिन बसुंद्रा राज लेकिन अब सवाल है कि बसुंद्रा के लिए आखिर बीजेपी के पास है क्या अब इसके लिए थोड़ा पहले चलना पड़ेगा पहले चलने का मतलब है कि आप 2014 से पहले के नेताओं की बात कीजिए बसुंद्रा राजे हो चाहे रमान सिंग हो चाहे सिवराशिन चोहान हो य यो नडेंदर मोदी यए रहा से पहले के नेता है अतर लिए कुन dolphins के नेता हैं यह लोग पुराने लिटरसीब और पुराने बहुत ही मजबूत और छेतरिये अस्तर पर इनकी ताकत मतलब लोहा मानता है पार्टीं नेतर पlegen इनकी ताकत का लोहा मानता रहा है लेकिन अब चुकि चौदा के बाद सीजे बदली है चौदा के बाद नरेंदर मोधी उगा आया है उसमें इनेता अपने आपको फिट करने की कोशिस कर रहे थे लेकिन फिट नहीं कर पाए और यही बज़े रही कि जब मुख मंत्री का चेहरा चुनाब का एलान होगा तो मुख मंत्री का प्रशी नहीं अब आने वाले 6 महिने में लोकसभा के चुनाब होने हैं या तो बसंदरा लोकसभा चुनाब लड़के शांसत्द बने और फिर के इंदर में मंत्री बने एक बिकल्प उनके पास हो है दूसरा बिकल्प बसंदरा के पास यह है कि वो स्टेट की पोलिटिक्स सब्साथ चुनाब लड़े और सांसक्त बने फिर अपने लोगों को अगर अगर बग्छन्दरा को देने के लिए पाड़े के पास कुछ है कि उस स्टेचर की नेता है था अ evaluating के बड़े लोत पर कुछ नहीं है तो फिर हो सकता है तो आपने देखा था कि उस वक्त नारे लगते हैं तो आपने देखा था कि मोदी से बैड नहीं वसुंदरा तेरी खेली, इंटीम इंकंबिन से चली, अशुक डेलोत पर चुनाव जीत गए, तो क्या भाजपा ने वो देखके तो निन्ने नहीं लिया कि यार इनको तुमने म प्रधान कह सकते हैं कि आप किसले इस बात को याद कीजिए, 2013 में बसुंदरा राजे मुख मंतरी बनी थी, उस वक्त नरेंदर मोदी भारती जनता पाटी की तरफ से प्रधान मंतरी पद के उमिदवार घोसित हो चुके थे, और उस वक्त धेश में एक मतलब मोदी के नाम क लहर चल पड़ी थी, 2014 के लोकसवा चुनाब से पहले मोदी के नाम के परवर्तन की आंधी चल लही थी, मनमोहन सिंग ता प्रधान मंतरी थी, उनको हटाने के लिए जो गैर कंग्रेसी वोट में था, मोदी के पीछे जो है एक जूट होगे चल लहा था, तो उस लहर का का तुफान था, और उसका फैदा राजस्थान के चुनाब में तब भारते जन्ता पार्टी को मिला था, लेकिन उस वक्त बसुंधरा राजे और नरेनर मोदी एक पीछ पर थे, एक साथ चल लहे थे, उस वक्त को इस तरह की मनमुटाव वाली बात नहीं थी, इस तरह कोई पोलिटिक्स नहीं थी, तो उस बग्त बसुंधरा राजे को नित्रतों ने CM बनाया, मौझूदा नित्रतों ने उस बग्त बसुंधरा राजे को CM बनाया और बसुंधरा CM बनी, लेकिन 2014 में, जब 2014 में जब लोकसभा का चुनाब हुआ और 25 की 25 सीटे भारते जन्ता मेरी बज़ा से आई है, बसुंधरा को वी बात फील हुआ, कि भाई, ये 25 की 25 सीट जो आई है, वो मेरी बज़ा से आई है, तो बसुंधरा ने उस हिसाब से पार्टी नित्रतों के सामने बारगेन करने की, पोलिटकली बारगेन करने की कोसिस की, जिसमें वो काम्याब नही उसे दूरिया बढ़ती चली गई और दूरिया बढ़ते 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 2018 में बिधांसवा चुनाव हुआ तो 11 के लिए देश तयार था कि मोदी को रिपीट करना है मोदी तुझे बहर नहीं बसंदरा तेरी खयर नहीं किनाड़े लग रहे तो 2018 में बसुंदरा के कार्जकाल को लेकर इतनी नाराजगी हुई और एक पांस सार बाजो सत्ता प्रवर्तन का रिवाज राजस्थान में चलता रहा है उस रिवाज का वहां असर हुआ और फिर 2018 में बसुंदरा रिपीट नहीं हो पाई अचा मनोजी ये इसके पीछे क्या हुजा रही जब हम देख रहेते शुरुवाती जो हलचल थी वसुंदरा राजे ने खूब प्रयास किये विधायकों को घर पे बुलाया बेटे प्यारोप लगा के विधायकों को एक रिजोट में लेके रुके हुए हैं जेपी नड़ा से कोई भी युद्धा जो है नो कोशिस करता है राजनीती में कभी कोई ची हार नहीं मानी जाते आप हार मानके नहीं बैठ सकते कि हम अपनी तरब से कोशिस करना है बसुंदरा की खौईस थी कि हमको सीम बनना है पांच सालों परदे के पीशे चल लही थी पांच साल से कोई भून का थी नहीं अब चुकी सत्ता मिली पाटी को और जय्क अब हम भी मानेंगे और देश राजस्तान में बसंदरा के कदका कोई नेता नहीं है ऑसका रह माना हने चेतरी जहाएं में और इसका उदाहर लिस तरप दिखेंगे कि 20 से 25 50 40 बिधायक जो है जो बसंदरा की ज सब्सक्राइब करना चाहता है नए लोग को मौका देना चाहता था इसलिए बसुंदरा का नाम पीछे गया लेकिन बसुंदरा ने अपनी तरब से कोशिस की और हर आदमी हर नेता जो है वो कुरसी पाने के लिए आधी में आता है तो कोशिस करता है कि हम को चुकि हम इसके अन हैं तो हमको मौका मिलना चाहिए अपनी तरब से उन्होंने बाते रखी ती लेकिन तो को करना था कि हमको अब नया डेबलप करना है तो आपने जैसे अभी बात अभी कहें कि अभी वह सुन्दाय राजे राजस्तान की बड़ी नेता है और उनका कोई तोड़ नहीं है तो भाई भाजपा ने वसंदाय राजे के परकत्रें तो क्या उससे भाजपा नुकसान होगा कि राजपुत जो वोटबेंग है क्या थोड़े नहराज हो सकते हैं कोई नुकसान हो सकता है कहीं कोई दिक्कत दिख रही है कि अब इसको आप इस तरीके से देखिए कि फायदे पर सभी बात कर रहे हैं तो लोग अब गिना रहे हैं कि अब वसुनहराजे कोटा दिया यह बंगे सिये अब दो आप 24 में है तो बीजेपी है कैडर इस पाटी और बिना बीजेपी के बिना कमन निसान के बीजेपी के किसी नेता ने आज तक खुद को साबित नहीं किया एक आज दुआ पात छोड़ दीजिए तो हिंदी पट्टी में किसी नेता ने जारकंड की बात करेंगे तो बाबुलाल पसाना पड़ा तो इस तरह कि आपको बहुत सारे उदाहरन मिल जाएंगे तो इन पुराने उदाहरनों से सबक लेते हुए बस उन्दरा इस तरह की कोई इस तरह कोई फैसला नहीं लेगी पहली बात तो ही लेकिन अगर मानले इस तरह कोई गुंजाइस बनती भी है मानले एक मिनिट एक पर सेने के लिए माल ले कि अईसी कोई एस्थिती बन सकती है क्या तो इसका जबाब यही होगा कि देखिये भारते जंता पाटी एक क्रेडर अभेस पार्टी है और बिना पार्टी के निसान के पेट के नाम के किसी नेता का कोई यहां वैलू नहीं है वही पा होसे कि लगता है किल को मैं भी काम करूंगा किया क्ल कॉ लख के कले को मुझे देखेंगे कि जहाथे स्विछ पर्टी में साथडर की है यह कि है लेकि बसुन दरा इसससरा क्वैं करेंगी थोड़े दिन तक ऐसके साइड लाइन गॉसे बीस पाड़ाध करें लेकिन फिर साम को तो नराज नहीं हो तना नहीं होंगे करें को भूटर जो है ना पार्टी को बूट करता अबीं यह इसको इस्तरवेसे देखिए कि वोटर ने प्रधान मंत्रीने अरेमाह मोधि कर दिया इस वक्त इस चुना में बोगुच को आगे कर वोट नी आ था पतार मंत्री नदे मुंदी के नाम को आगर रखा, निसान को आगर रखा और उसी निसान को बज़ूरत पार्टी जीत किया आई और फिर आज की जो इस्तितिया आपके सामने है आप देखते रहें, ABP Live